Morning friends, welcome back to your channel MyCute Homegarden. तो आज हम कलेक्ट करने जा रहे हैं बहुत ही ब्यूटीफुल फ्लावर एवरलास्टिंग और पेपर फ्लावर के सीड, और इसको स्टोर करने के बारे में भी मैं आपको बताऊंगा। दूसरे फ्लावर के साथ क्या होता है कि सीड कलेक्ट करने के बाद वो फ्लावर जो है वो बेकार हो जाता है, लेकिन पेपर फ्लावर या एवरलास्टिंग फ्लावर के साथ ऐसा नहीं होता। सीड कलेक्ट करने के बाद जो पार्ट बच जाएगा वो भी बहुत ब्यूटीफुल होता है और उसका भी हम इस्तेमाल पूरे सालों साल जो है वो कर सकते हैं, इसीलिए इसे एवरलास्टिंग फ्लावर भी बोलते हैं। तो ये जैसे जैसे फ्लावर मैच्योर होने लगता है इसकी पेटल्स जो है वो पूरी तरह से ओपन हो जाती हैं और आपको नज़र आ रहा होगा कि ये नीचे की तरफ इसकी पेटल्स जो है वो झुकने लगती हैं। और जैसे ही समर सीजन आता है वैसे ही इसकी जो फ्लावर है वो पूरी तरह से ड्राई अप हो जाते हैं और इवन that ये पूरा का जो पूरा जो प्लांट है वो ड्राई अप हो जाता है, क्योंकि गर्मियों के अंदर ये जो प्लांट है वो सर्वाइव नहीं करता है। तो इसके सीड कलेक्ट करना बिल्कुल समझदारी रहती है और नेक्स्ट सीज़न में फिर हम इसको आसानी से जो है वो ग्रो कर सकते हैं। तो ये आपको नज़र आ रहा होगा पूरी तरह से मैच्योर होने के बाद, ड्राई अप होने के बाद ये जो फ्लावर है वो कुछ इस तरीके का नज़र आते हैं और इसको हम हेलीक्राइसमम फ्लावर के नाम से भी जानते हैं, बहुत सारे नामों से हम इसको जानते हैं। तो अब मैं आपको दिखाता हूँ कि देखिए ऊपर वाला जो हिस्सा आपको नज़र आ रहा है ये सीड नहीं है। सीड जो होते हैं, ये जो पेटल्स आपको नज़र आ रही हैं इस फ्लावर की, आपको दिखाता हूँ, सीड इसके अंदर होते हैं और बहुत ही छोटे-छोटे सीड्स होते हैं। तो कलेक्ट करते समय ध्यान रखना बहुत ज़रूरी है कि भाई सबसे पहले सीड को आइडेंटिफाई करना है, कलेक्ट तो हम बाद में करेंगे। तो इसके नीचे आपको सीड मिल जाएंगे। तो उसको कलेक्ट करने के लिए मैं क्या करने वाला हूँ कि ये सारे के सारा जो फ्लावर है वही मैं प्लांट से जो है वो तोड़ लूँगा और उसके बाद इसके जो फ्लावर से जो सीड हैं वो मैं निकालने वाला हूँ। तो एक एक करके मैं ये सभी फ्लावर जो है इसके ऊपर से प्लग कर लेता हूँ। ये देखिए, ये देखिए, अब मैंने इन सभी को जो है वो प्लग कर लिया है, जितने भी फ्लावर थे मेरे पास। तो ये आप देख सकते हैं कि मैंने कलेक्ट कर लिया है, काफ़ी फ्लावर जो है वो मेरे कलेक्ट हो गए हैं। और इसके साथ ही हमारे बहुत सारे जो सीड्स हैं वो भी आज हम कलेक्ट करने वाले हैं। तो ये देखिए ऊपर की जितनी भी पेटल्स हैं, ये सारी की सारी पेटल्स ये वाली आपको निकाल देनी है। और जो सीड है आपको ये जो छोटे-छोटे नज़र आ रहे होंगे पेटल निकालने के बाद, बिल्कुल देखिए ये जो ब्लैक कलर के सीड है ना, ये देखिए। तो ये मेरे हाथ में जो आपको नज़र आ रहे हैं ना, जो मैंने ये छोटे-छोटे से निकाले हैं, सीड जो है इसके अंदर से बिल्कुल अलग से निकाल के दिखाता हूँ। ये देखिए, ये जो बिल्कुल छोटे-छोटे से ये बिल्कुल दाने के जैसे नज़र आ रहे हैं ना, ये है हमारे पेपर फ्लावर के जो सीड हैं वो कुछ इस तरीके के जो है वो नज़र आते हैं।
तो ये मैं मैं आपको दिखा रहा हूँ। वैसे मैंने बहुत सारे जो सीड है वो मैं कलेक्ट करने वाला हूँ, तो कुछ सीड कलेक्ट करके मैंने आपको दिखा दिया। और ये देखिए, तो पेपर फ्लावर, हेलिक्राइसमम कह लीजिए, एवरलास्टिंग फ्लावर कह लीजिए, उसके जो सीड्स हैं वो कुछ इस तरीके के नज़र आते हैं। तो अब मैं बात कर लेता हूँ उसको स्टोर करने की। तो स्टोर करने के लिए आपको वही करना है, दो से तीन दिन कड़क धूप के अंदर सुखा के रख दीजिए। लेकिन अगर गर्मी ज़्यादा है तो एक दिन भी आप इसको धूप के अंदर सुखा के रख देंगे तो बेटर रहेगा। मॉइस्चर इसका जो है वो सारा निकल जाएगा। और सुखाने के बाद आप इसको किसी भी फंजीसाइड पाउडर के अंदर डालकर रख सकते हैं। बात कर रहा था कि ये जो बच गए हैं, देखिए सीड्स तो मैंने इसके अंदर से कलेक्ट कर लिए, लेकिन अभी भी ये ब्यूटीफुल फ्लावर जो है आपको दिखाई दे रहे। तो आप इसको जो है एज ए फ्लावर वेस की तरह इस्तेमाल कर सकते हैं। एक डंडी डालिए और बिल्कुल उल्टा करके इसको लगा दीजिए, तो ये भी बहुत सुंदर आपके गार्डन में जो है वो दिखने वाले हैं, या कमरे में भी रख सकते हैं। Thanks for watching my video. We will meet in next video.